पंजाब में मुस्लिम समुदाय की लोगों को आने वाली मुश्किलों को हल करने के लिए पंजाब सरकारद्वारा पंजाब मुस्लिम वेलफियर एंड डेवलिप्मेंट बोर्ड का निर्मान किया गया है पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंग बादल के निर्देशों पर बोर्ड के पहले चेर्मेन दिलबाग हुसेन द्वारा मुस्लिम समुदाय की मुश्किलों को सुना गया उसके रिपोर्ट पंजाब सरकार को भेजने के बाद सरकार ने मुस्लिम भायचारे की मांग को मान लिया है जिसमें उन्होंने कब्रिस्तान की निशान देही करवाने की बात कही थी जालंदर के सरक्रिट हाउस में इस बारे में जानकारी देते हुए बोर्ड के चेर्मेन ने कहा कि पंजाब सरकार ने उनकी मांगे मान ली है और सभी चिलों के डिप्टी कमिशनरों को आदेश दे दिये हैं कि वे अपने अपने इलाके में कब्रिस्तानों की निशान देही करवाएं उन्होंने सभी डिप्टी कमिशनरों से अपील भी की है कि वे आदेशों की कौपी लेकर उनकी मदद करें इस मौके पर दिलबाग हुसेन ने परकाश दिंग बादल के 88 में जनम दिन पर उनको भदाई भी दी आज दी मीटिंग दा मुके जन्डा सब को पहला ते बाल साओनों मुबारकां दितिंगा जना जना जाना जनम देन और काम ना कीती है उना दी लंबी उमर वास्ते थेट जाबी वास्ते को तो बाद जो पंजाब मुस्मिन वेलफर एंड डिवेल्मेंट बोर्ट जेदा मनुसरकार ने चेर्में लाया सी ओधिया प्राप्तियां और खास करके कवरस्ताना दी निशान दी और बौंडरी वार और मदर्सें वास्ते गरांट नकान आमे दी कुछ प्रावलम सी हो द पंजाब मुस्मिन पाई चेर्में बेंती करना चाहना पर चिछिएं सारे डीसी दो पहुंच चुकियां होनगी या उन्हें कॉपिंग हो तो कलेक्ट करके अपने अपने पंड़ां दे कवरस्ता दे निशान दे जेड़ी यह तसील दा तो मार करवा के करवाएं जिते को को करवाएं के देगी उदे स्वंद बेच नमा शेयर को लब रहे हैं लेकर रोपड़ जले देविच एक एकड़ जमीन आसरों पेंड़ी पंचेयत ने करवस्तान वास्ते देती हैं तो मैं उस पंचेयत दा भी तनवादियां और मामीद करना पे पंजाब दे लोग बड़े बड़े जिगरे बाड़े या उजे किसे कौम ने भी किसे चीज़ी जरूरत पहें दिया दा अगे होके और मोरे होके उस चीज़े में चो हिस्सा लें देया और इस करके मैं उस पंचेयत दा भी तनवाद करना